भारत ने तीसरे वन डे माच में साथ आफरिका को हरा दिया है मंगलवा टीम इंडिया ने इस मैच में साथ वुकेट से जीत हासिल की इस जीत के साथ ही भारत ने सीरीज को दो एक से अपने नाम कर दिया है जिसके बाद कप्तान शिखरदवन ने टीम के प्रदर्शन को लेकर खुशी जाहिर की है शिखरदवन ने कहा कि हमने ये दबाव कभी नहीं आने दिया कि हम पिछड रहे हैं अगर हम चीजों को सही तरह से अंजाम देंगे तो परिणाम आते रहेंगे शिखरदवन ने कहा मुझे सभी खिलाडियों पर गर्व है टीम में सारे युवा खिलाडी हैं और जिस तरह उन्होंने परिपक्वता दिखाई वो सरानी है था हम सीरीज में एक शूने से पिछड रहे थे लेकिन पहला मैच हाने के बाद हमने जो समझ दिखाई वो अच्छा था अगले मैच में सभी ने फिल्लिंग में अच्छा किया हमने ये दबाव कभी नहीं आने दिया कि हम पिछड रहे हैं अगर हम चीजों को सही तरीके से अंजाम देंगे तो परिनाम आते रहेंगे हमारे सभी गेंबाजों ने अच्छी गेंबाजी की जहां तक मेरी बात है तो मैं अच्छा करना चाहता हूँ फिर शाहे मैं किसी भी टीम के लिए खेलू मैच की बात करें तो इंडियन कैप्टन शिकरधवन ने टॉज जीत कर पहले बोलिंग का फैसला किया टीम के बोलर्स ने उनके फैसले को बिलकुल सही साबित किया और साथ आफरिका की पूरी टीम को 99 रन पर ओल आउट कर दिया रक्षिन अफरिकी टीम की तरफ से महस तीन बल्लेबाज ही दहाई का आकड़ा छूपा है हेंडिक ट्लासन ने सबसे ज़्यादा 34 रन बनाए जबकि जानेमन मलान ने पंद्रव और मार्को एंसन ने 14 रन की पारी खेले भारत की तरफ से कुल्दीब यादव ने सबसे ज़्यादा चार विकेट लिये वाशिंग्टन सुंदर, मुहमद सिराज और शाहबाज एहमर ने दो-दो विकेट हासिल किये 100 रन के छोटे लक्ष का पीछा करते हुए टीम इंडिया के शुरुआत कुछ ज्यादा अच्छी नहीं रही 42 रन के स्कोर पर टीम को पहला जटका लगा जब टीम के कप्तान शिखरदवन आच रन बनाकर रन आउट हो गया वहीं 58 की स्कोर पर पिछले माच के हीरो इशान किशन भी चलते बने किशन ने 10 रन की पारी खेली जिसके बाद श्रियाश ऐयर और शुबमन गिल ने समखल कर बैटिंग करते हुए टीम को लक्ष के करीब पहुचा दिया 97 रन के स्कोर पर टीम को शुबमन गिल के तौर पर तीसरा जटका लगा गिल 49 रन बनाकर आउट हुए जिसके बाद श्रियाश ऐयर ने चक्का लगा टीम को जीत दिला दी टीम इंडिया ने लक्षी को महज 19.1 ओवर में हासल कर लिया इससे पहले टीम इंडिया ने T20 सीरीज भी अपने नाम की थी टीम की इस जीत में हीरो रहे कुलदीप यादम जिन्नोंने मैच में चार विकेट हासल किये कुलदीप को इस शांदार प्रदर्शन के लिए मैन ओफ दे मैच चुना गया वहीं पूरी सीरीज में कमाल की बॉलिंग करने के लिए मोहमद सिराज को मैन ओफ दे सीरीज चुना गया फिलाल इस खबर में इतना ही आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथ ही रविराज ने मैंने हारे का यादम देखते रहे ये ललन टॉप स्पोर्स शक्रिया